Hello everyone, welcome to Career Point YouTube channel. Friends, आज हम आप लोगों के लिए बजट 2020 के टॉप 50 क्वेश्चन लेकर आए हैं, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए यहाँ से क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए ताकि ये वीडियो आप लोगों के लिए पूरी पूरी हेल्पफुल हो सके, फ़ायदेमंद हो सके। तो इस वीडियो को फटाफट आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं करियर पॉइंट यूट्यूब चैनल को, सभी सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में दोस्तों आपको बेल आइकन दिखाई देगा नोटिफिकेशन के लिए, उस पर क्लिक करिए ताकि अगली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे और सबसे पहले आप लोग इन वीडियोज़ का फ़ायदा उठा सकें। डेली आपको यहाँ पर current affair, general science, general awareness की वीडियो प्रोवाइड कर जाती है, जो आपके exam railway, NTPC, group D, SSC और जितने भी फोर्सेज एग्जाम हैं, army, air force, navy, CISF, CRPF, जितने भी पुलिस फोर्सेज हैं, सभी एग्जाम के लिए यहाँ पर क्लासेज चलती हैं। तो फ्रेंड्स, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और जितना हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में जो आपके साथी हैं फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं आपके साथ, उन सभी के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि वो इस वीडियो का पूरा पूरा फायदा उठा सके। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय बजट 2020-21 संसद में कब पेश किया गया? तो देखिए, जो 2020-21 का केंद्रीय बजट था वो संसद में पेश किया गया था दोस्तों, कब? एक फरवरी को। कब पेश किया गया था? एक फरवरी को पेश किया गया था, याद रखना। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। केंद्रीय बजट 2020-21 को संसद में एक फरवरी को पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, केंद्रीय बजट 2020 संसद में किसने पेश किया? तो फिर आप कमेंट कर दीजिए किसने पेश किया था। जी फ्रेंड्स, देखिए इसका सही आंसर होगा निर्मला सीतारमण ने। केंद्रीय बजट 2020 जो है वो संसद में पेश किया था निर्मला सीतारमण ने, और इन्होंने लगातार दूसरी बार, जी हाँ फ्रेंड्स, लगातार जो है दूसरी बार संसद में बजट पेश करने वाली महिला बनी गई है निर्मला सीतारमण। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में बजट शब्द का प्रयोग हुआ है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसका सही आंसर क्या हुआ? किसी भी अनुच्छेद में नहीं। जी हाँ फ्रेंड्स, देखिए संविधान के किसी भी अनुच्छेद में बजट शब्द जो है इसका प्रयोग नहीं किया गया है। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, किसी भी अनुच्छेद में जो है बजट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, हमारे देश की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो देखिए पहली पूर्णकालिक महिला महिला कौन बनी है? तो इसका सही आंसर होगा निर्मला सीतारमण। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, निर्मला सीतारमण। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, हमारे देश की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? तो देखिए पहली महिला वित्त मंत्री हैं इंदिरा गांधी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, पहली वित्त मंत्री हैं इंदिरा गांधी और ये बनी थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। 1971 में पहली महिला वित्त मंत्री को नियुक्त हुई थी इंदिरा गांधी जी। याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, लगातार दूसरी बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? लगातार दूसरी बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा निर्मला सीतारमन। ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। लगातार इन्होंने दूसरी बार बजट पेश किया है संसद में निर्मला सीतारमण जी ने, तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, याद रखना। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक करिए और अपने 10 फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा ताकि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा सके। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के कितने प्रधानमंत्रियों ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया है? तो देखिए कितने ने, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन। ठीक है, तीन प्रधानमंत्री ऐसे रहे हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया है। तो पहले कौन थे देखिए, जवाहरलाल नेहरू, दूसरे राजीव गांधी और तीसरी कौन थे, इंदिरा गांधी। तो इन्होंने जो है अपने पद पर रहते हुए, प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए बजट पेश किया था। ठीक है, याद रखना जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी और इंदिरा गांधी। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। तीन ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जिन्होंने बजट पेश किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री के किन तीन प्रधानमंत्रियों ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा उपर्युक्त सभी। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी और इंदिरा गांधी ने। ठीक है, भारत के तीन प्रधानमंत्री हुए जिन्होंने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया है, जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी और इंदिरा गांधी। आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया? देखिए स्वतंत्र भारत का पहला बजट जो है वो किसने पेश किया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा देखिए आर के षणमुखम सेठी ने। किसने किया था? आर के षणमुखम सेठी ने स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था, याद रखना। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट षणमुख सेठी को कब पेश किया गया था? तो देखिए षणमुख सेठी ने स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था और कब किया था? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, याद रखना स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था षणमुख सेठी ने और पेश किया था कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में पेश किया था, याद रखना। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, किस प्रधानमंत्री ने पहली बार संसद में बजट पेश किया है? तो देखिए किसने किया था, इसका सही आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पहली बार संसद में बजट पेश किया था। ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत में पहला बजट किसने पेश किया था? तो देखिए भारत का पहला बजट जो है वो पेश किया था ईस्ट इंडिया कंपनी के जेम्स विल्सन ने। नाम याद रखना फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है। ईस्ट इंडिया कंपनी के थे जेम्स विल्सन, जिन्होंने भारत का पहला बजट पेश किया था। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत में पहला बजट कब पेश किया गया है? देखिए भारत का पहला बजट जो है वो पेश किया गया था फ्रेंड्स 18 फरवरी 1860 में, ठीक है, 18 फरवरी 1860 में जेम्स विल्सन ने पेश किया था। याद रखना, नाम भी याद रखना, जेम्स विल्सन थे ईस्ट इंडिया कंपनी के, जिन्होंने 18 फरवरी 1860 में भारत का पहला बजट पेश किया था। याद रखना, ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020 के अनुसार 5 लाख तक की आय पर कितना टैक्स देना होगा? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां से आपके एग्जाम में देखिए क्वेश्चन आराम से पूछा जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? शून्य, ठीक है, 5 लाख तक की राशि तक आपको कोई टैक्स नहीं देना होगा, ठीक है, जो एनुअली इनकम टैक्स होता है वो होगा शून्य 5 लाख तक की राशि पर। याद रखना, ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा शून्य। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, बजट 2020 के अनुसार 5 से 7.5 लाख तक की आय पर कितना टैक्स देना होगा? तो देखिए 5 से लेकर 7.5 लाख की जो आय होगी एनुअली, सालाना जो आपकी आय होती है उस पर कितना टैक्स लगेगा? तो देखिए इसका सही आंसर होगा 10%, यानी कितना, 10% आपको टैक्स देना होगा अगर आपकी आय जो है 5 से लेकर 7.5 लाख रुपए तक की अगर आपकी आय है ईयरली, तो आपको 10% टैक्स भरना होगा। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 के अनुसार 7.5 से 10 लाख तक की आय पर कितना टैक्स देना होगा? तो देखिए कितना टैक्स देना होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा 15%। अगर आपकी आय है 7.5 से 10 लाख तक तो दोस्तों आपको भरना होगा टैक्स कितना, 15% आपको टैक्स देना होगा। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020 के अनुसार 10 से 12.5 लाख तक की आय पर कितना टैक्स देना होगा? देखिए अगर आपकी आय है 10 से लेकर 12.5 लाख तक तो आपको टैक्स कितना देना होगा, 20%। याद रखना ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, 20% आपको टैक्स देना होगा अगर आपकी आय है 10 से लेकर 12.5 लाख तक, ठीक है, दो बजट 2020 के अनुसार। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल न भूलिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बजट 2020 के अनुसार 12.5 से 15 लाख तक की आय पर कितना टैक्स देना होगा? तो देखिए बजट 2020 का जो है उसके अनुसार 12.5 लाख से 15 लाख तक अगर आपकी आय है तो आपका टैक्स कितना होगा, 25%। याद रखना, ठीक है, 25% आपको टैक्स देना होगा अगर आपकी आय है 12.5 लाख से 15 लाख तक। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा 25%। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, 15 लाख से अधिक की आय पर कितना टैक्स देना होगा? 15 लाख से अधिक की अगर आय आपकी आय है तो आपको टैक्स कितना देना होगा, 30%। याद रखना अगर आपकी आय है 15 लाख से अधिक तो आपको टैक्स कितना होगा, 30% होगा, ठीक है, याद रखना ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष का बजट भाषण इतिहास का सबसे लंबा भाषण है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा 2020 का, ठीक है। जो 2020 का बजट भाषण रहा है वो इतिहास का दोस्तों सबसे लंबा भाषण रहा है, और इससे पहले था 2019 का बजट जो पास पेश किया गया था वो सबसे लंबा था, ठीक है। पहले अगर पूछा जाए तो 2019 और अब हो गया है 2020 का जो बजट भाषण पेश किया गया है संसद में वो सबसे लंबा भाषण रहा है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, वर्ष बजट 2020 के अनुसार तेजस की तरह कितनी प्राइवेट ट्रेन चलाई जाएंगी? तो देखिए जो बजट 2020 है उसके अनुसार तेजस की तरह कितनी प्राइवेट ट्रेन चलाई जाएंगी? तो 150, ठीक है, 150 ऐसी ट्रेन चलाई जाएंगी प्राइवेट ट्रेन तेजस की अनुसार, ठीक है। जो तेजस प्राइवेट ट्रेन चलाई गई है उसी के अनुसार 150 प्राइवेट ट्रेन और चलाई जाएंगी बजट 2020 के अनुसार। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, जल जीवन मिशन पर कितने रुपए खर्च किए जाएंगे? जल जीवन मिशन पर देखिए कितने रुपए खर्च होंगे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन दशमलव छह जीरो लाख करोड़, ठीक है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। जल जीवन मिशन पर देखिए तीन दशमलव छह जीरो लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, स्वच्छ भारत मिशन के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? देखिए स्वच्छ भारत मिशन के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? बारह हजार तीन सौ करोड़ रुपए, ठीक है। याद रखना स्वच्छ भारत मिशन के लिए बारह हजार तीन सौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं दो, बजट 2020 में। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020 में भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया में किस नंबर पर आ गई है? तो देखिए किस नंबर पर आ गई है, पांचवें नंबर पर, याद रखना। बजट 2020 में भारत की अर्थव्यवस्था जो है वो दुनिया में, संसार में जो है पांचवें नंबर पर भारत की अर्थव्यवस्था बन गई है, ठीक है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा पांचवें नंबर पर। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020 में वित्त वर्ष 2020-21 के लिए आर्थिक विकास दर कितने प्रतिशत रहने पर अनुमान लगाया गया है? तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, 10%। याद रखना बजट 2020 में वित्त वर्ष 2020-21 के लिए आर्थिक विकास दर जो है वो कितनी रहेगी, 10%। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020-21 में जम्मू कश्मीर के लिए कितने रुपए आवंटित किया गया है? तो देखिए बजट 2020-21 में जम्मू कश्मीर के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीस हजार सात सौ सत्तावन करोड़ रुपए, ठीक है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। बजट 2020-21 में जम्मू कश्मीर के लिए तीस हजार सात सौ सत्तावन करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। नेक्स्ट देखिए, बजट 2021 में लद्दाख के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए? तो देखिए बजट 2020-21 में लद्दाख के लिए कितने रुपए आवंटित हुए? पाँच हज़ार नौ सौ पिचासी करोड़ रुपए। याद रखना इंपॉर्टेंट है, बजट 2020 में लद्दाख के लिए पाँच हज़ार नौ सौ पिचासी करोड़ रुपए जो है आवंटित किए गए हैं। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के आयोजन के लिए कितने करोड़ का प्रावधान किया गया है? तो देखिए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के आयोजन के लिए कितने करोड़ रुपए का प्रावधान है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा सौ करोड़। ठीक है, जी ट्वेंटी जो शिखर सम्मेलन होगा उसके लिए सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। ऑप्शन बी आपका सही होगा। ठीक है, सौ करोड़ याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, बजट 2020 में कौशल विकास के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए? बजट 2020 में इक्कीस में देखिए कौशल विकास के लिए कितने रुपए हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा तीन हजार करोड़। याद रखना तीन हजार करोड़ जो है कौशल विकास के लिए आवंटित किए गए हैं। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, बजट 2020 में सरकार ने किस बड़ी इंश्योरेंस कंपनी की हिस्सेदारी बेचने की घोषणा की है? तो देखिए बजट 2020 का जो है इसमें देखिए भारतीय जीवन बीमा निगम एल आई सी जो है की हिस्सेदारी बेचने की घोषणा की गई है। ठीक है, बजट 2020 में भारतीय जीवन बीमा निगम की हिस्सेदारी बेचने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, याद रखना। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, बजट 2020 में वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगों को कितने करोड़ रुपए मुहैया करवाए जाएंगे? तो देखिए कितने, इसका सही आंसर हो जाएगा 9500 करोड़ रुपए। ठीक है, याद रखना 9500 करोड़ रुपए वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगों को मुहैया कराए जाएंगे। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, 2020 में लगातार 2 घंटे 40 मिनट बजट भाषण पढ़कर कितने अपने किस वर्ष का रिकॉर्ड तोड़ा गया है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा 2019 का। ठीक है, जो 2020-21 का बजट रहा है वो सबसे बड़ा भाषण रहा है दोस्तों, 2 घंटे 40 मिनट लगातार पढ़कर पेश किया गया है संसद के अंदर। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, 2019 का रिकॉर्ड तोड़ा गया है। ठीक है, इससे पहले जो है 2019 में, और अब सबसे बड़ा भाषण जो हो गया है वो हो गया है 2020 का। याद रखना ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा 2019। ठीक है, 2 घंटे 40 मिनट पढ़ा गया है दो संसद के अंदर 2020 का बजट। नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में स्टॉक एक्सचेंज के जरिए किस बैंक की पूंजी बेची जाएगी? तो देखिए बजट 2020 में स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज के जरिए आईडीबीआई बैंक की पूंजी बेची जाएगी। याद रखना आईडीबीआई जो बैंक है उसकी पूंजी बेची जाएगी स्टॉक एक्सचेंज के जरिए। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में पेश करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किस तमिल कवि की कविता सुनाई? तो देखिए किसकी सुनाई थी, इसका सही आंसर होगा तिरुवल्लुवर। ठीक है, तिरुवल्लुवर कवि की कविता सुनाई थी बजट 2020 पेश करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, तिरुवल्लुवर। नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में इंजीनियरों को रोजगार देने के लिए कितने साल ट्रेनिंग और इंटर्नशिप दिलाने का ऐलान किया गया है? तो देखिए बजट 2020 में इंजीनियरों को रोजगार देने के लिए कितने साल का, तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा एक साल का ट्रेनिंग और इंटर्नशिप देने दिलाने का ऐलान किया गया है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, एक साल का। ठीक है, नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, बजट 2020 में शिक्षा के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए? तो देखिए शिक्षा के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? निन्यानवे हजार तीन सौ करोड़ रुपए। याद रखना बजट 2020 में शिक्षा के लिए, ठीक है, याद रखना शिक्षा के लिए निन्यानवे हजार तीन सौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं बजट 2020 में। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020 में कितने नए स्मार्ट सिटी बनाने का प्रस्ताव रखा गया है? तो देखिए कितने, इसका सही आंसर हो जाएगा पांच। ठीक है, पांच नए स्मार्ट सिटी बनाने का प्रस्ताव रखा गया है बजट 2020 में। याद रखना नए स्मार्ट सिटी बनाने के लिए, ठीक है, पांच। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020-21 में जीडीपी ग्रोथ का अनुमान कितने प्रतिशत लगाया गया? तो देखिए बजट 2020-21 में जीडीपी ग्रोथ का कितना अनुमान लगाया गया है? 6.5%। ठीक है, याद रखना 6.5%। ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में कौशल विकास के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित करने की घोषणा की गई है? तो देखिए कौशल विकास के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित करने की घोषणा की गई है? इसका सही आंसर हो जाएगा तीन हजार करोड़ रुपए। याद रखना बजट 2020 में कौशल विकास के लिए तीन हजार करोड़ रुपए आवंटित करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में संस्कृति मंत्रालय के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे? तो देखिए 2020 में संस्कृति मंत्रालय के लिए कितने रुपए हैं? 3150 करोड़ रुपए। ठीक है, याद रखना बजट 2020 में संस्कृति मंत्रालय के लिए 3150 करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए सभी, और साथ में इस वीडियो को शेयर करिएगा। अगला क्वेश्चन है, बजट 2020 में पर्यटन मंत्रालय को कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए? तो देखिए कितने रुपए, इसका सही आंसर हो जाएगा 2500 करोड़ रुपए। ठीक है, याद रखना बजट 2020 में ढाई हजार करोड़ रुपए पर्यटन मंत्रालय को आवंटित किए जाएंगे। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में किस शहर में जनजातीय संग्रहालय की स्थापना करने का प्रस्ताव रखा गया है? तो देखिए जनजातीय संग्रहालय की स्थापना कहां पर की गई है? इसका सही आंसर हो जाएगा रांची में। ठीक है, बजट 2020 में रांची शहर में जनजातीय संग्रहालय की स्थापना करने का प्रस्ताव रखा गया है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में कितने पुरातात्विक स्थलों को संग्रहालय के रूप में विकसित किया जाएगा? तो देखिए कितने, इसका सही आंसर हो जाएगा पांच। ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, पांच पुरातात्विक स्थलों को संग्रहालय के रूप में विकसित किया जाएगा बजट 2020 में। तो शहर कौन कौन से देख लीजिएगा एक बार। यूपी का हस्तिनापुर है, ठीक है, यूपी का हस्तिनापुर, असम का शिवसागर, गुजरात का धोलावीरा, तमिलनाडु का अधिचेलूर और हरियाणा का राखीगढ़ी। एक बार फिर से रिपीट करें फ्रेंड्स, यूपी का हस्तिनापुर है, असम का शिवसागर, गुजरात का धोलावीरा, तमिलनाडु का अधिचेलूर और हरियाणा का राखीगढ़ी जो है, पांच ऐसे संग्रहालय पुरातात्विक स्थल हैं जिनको बजट 2020 में संग्रहालय के रूप में विकसित किया जाएगा, याद रखना। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, बजट 2020 में दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का काम कब तक पूरा करने की बात की गई है? तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, 2023 तक। ठीक है, बजट 2020 में दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे जो है उसका काम कब तक पूरा हो जाएगा, 2023 तक। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020 में निर्मला सीतारमण ने कितने रेलवे स्टेशन पर वाईफाई सुविधाएं शुरू होने की बात कही है? तो देखिए कितने, तो इसका सही आंसर हो जाएगा साढ़े पाँच सौ। याद रखना साढ़े पाँच सौ रेलवे स्टेशन पर फ्री वाईफाई सुविधाएं मुहैया करवाई जाएंगी बजट 2020 के अनुसार। ठीक है, ऑप्शन बी जो है वो आपका सही होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन साढ़े पाँच सौ। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बजट 2020 में पोषण संबंधित कार्यक्रम के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? तो देखिए पोषण संबंधित कार्यक्रम के लिए कितने रुपए हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पैंतीस हजार छह सौ करोड़ रुपए। याद रखना बजट 2020 में पोषण संबंधित कार्यक्रम के लिए पैंतीस हजार छह सौ करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा पिछड़ा वर्ग के लिए बजट में कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? तो देखिए अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए कितने रुपए हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा पिचासी हजार करोड़ रुपए। याद रखना बजट 2020 में अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए पिचासी हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, बजट 2020 में प्राकृतिक गैस पाइपलाइन ग्रिड को 16,000 किलोमीटर से बढ़ाकर कितने किलोमीटर किया जाएगा? तो देखिए बजट 2020 में प्राकृतिक गैस पाइपलाइन को कितने किलोमीटर बढ़ाया जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा देखिए सत्ताईस हजार किलोमीटर। ठीक है, पहले कितनी थी? सोलह हजार किलोमीटर थी और इससे बढ़ाकर आपकी कितनी की जाएगी? सत्ताईस हजार किलोमीटर। याद रखना ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? देखिए अब तक बात हो रही थी स्वतंत्र भारत की और अब बात कर रहे हैं गणतंत्र भारत का। ठीक है, गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जॉन मथाई ने। याद रखना गणतंत्र भारत का, ठीक है, गणतंत्र भारत का पहला बजट जो है पेश किया था किसने? जॉन मथाई ने। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, गणतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया गया था? तो देखिए कब पेश किया गया था? 28 फरवरी 1950 में। ठीक है, गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश हुआ था 28 फरवरी 1950 को और पेश किया था जॉन मथाई ने। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, आखिरी क्वेश्चन है।
चलिए फ्रेंड्स देखिए, सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किस नेता के पास है? तो देखिए किसके पास है? मोरारजी देसाई के पास। सबसे अधिक बार बजट पेश किया था मोरारजी देसाई ने और 10 बार इन्होंने बजट पेश किया था संसद के अंदर। तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, मोरारजी देसाई यहाँ पे राइट आंसर। ठीक है, याद रखना सबसे अधिक बार बजट पेश करने वाला कौन नेता है? मोरारजी देसाई, और इन्होंने 10 बार पेश किया था। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन यहाँ पर हमारे कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक करना, जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। अगर आप हमारे channel career point YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले दोस्तों चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के बाद में आपको बेल आइकन दिखाई देगा, उस पर भी क्लिक करिए। और फ्रेंड्स याद रखना इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। कम से कम अपने 10 फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करिए फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के जरिए। और हमें कमेंट करके जरूर बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।